चलिए नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का फिर से आपके अपने YouTube channel SUCCESSmantra पर। और मैं सचिन मिश्रा आज फिर से आप सभी छात्रों के लिए हिंदी के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न और ऐसे प्रश्न जो कई सारे एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। ज़्यादा तौर पे ये सारे प्रश्न RO/ARO के एग्जाम में ही पूछे गए हैं, इस वजह से मैंने इन प्रश्नों को रखना उचित समझा है। और जानते हैं आप कई बार क्वेश्चन रिपीट होते हैं, तो इस वजह से इन प्रश्नों को ध्यान देना अति आवश्यक है। तो फिलहाल जल्दी से कोशिश करेंगे सभी प्रश्नों पर नजर डालने का। देखिए हमारा पहला प्रश्न है कि मीनाक्षी का पर्यायवाची शब्द है क्या? सुंदरी, दुर्गा, मछली या लक्ष्मी। ठीक है, तो यहाँ मीनाक्षी का जो पर्यायवाची शब्द होगा वो दोस्तों वो क्या होगा? ऑप्शन बी सही होगा, दुर्गा। ठीक है, क्या सही होगा? दुर्गा। ऑप्शन बी दुर्गा सही होगा। मीनाक्षी का अर्थ होता है दुर्गा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन ध्यान देंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा? कौन सा शब्द नाग का पर्यायवाची नहीं है? ठीक, यह भी पूछा गया प्रश्न है। कौन सा शब्द नाग का पर्यायवाची नहीं है? सर्प, अहि, विषधर या तुरंग। ठीक है, तो दोस्तों तुरंग जो शब्द है यह घोड़ा का पर्यायवाची है। ठीक है, किसका है? घोड़ा का पर्यायवाची है, नाग का नहीं है। ठीक है, तो यहाँ पे सही जवाब क्या होगा? ऑप्शन डी तुरंग होगा। ठीक है, इसको क्लियर करते हैं, बढ़ते हैं फटाफट अगला प्रश्न देखते हैं क्या है हमारा। कौन सा शब्द दैत्य का पर्यायवाची नहीं है? देखिए हमारा पूरा प्रयास है कम से कम समय लिया जाए आपका और ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन से अपडेट कराया जाए। तो यहाँ पे देखिए कौन सा शब्द दैत्य का पर्यायवाची नहीं है। आप सभी छात्र क्वेश्चन देखते ही इसको सॉल्व करने का प्रयास करेंगे, अपना आंसर कमेंट बॉक्स में लिखकर नीचे देंगे, जिससे आपको आकलन लग सके कि कितना आप सही कर पा रहे हैं। ठीक है, पिछली बार आपने दिया, काफी अच्छा जवाब रहा। चलिए, कौन सा शब्द दैत्य का पर्यायवाची नहीं है? ध्यान देंगे किसका पर्यायवाची पूछ रहा है, दैत्य का। ठीक, राक्षस, दानव, भूसुर या निशाचर। तो भूसुर जो होता है दोस्तों यह भूमि के देवता की बात करते हैं। ठीक है, भूमि के देवता के लिए भूसुर का प्रयोग करते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे ऑप्शन सी आपका गलत है, पर्यायवाची नहीं है दैत्य का। ठीक है, तो यहाँ पे सही जवाब क्या होगा आपका? ऑप्शन सी होगा। चलिए इसको क्लियर करते हैं, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। देखते हैं अगला प्रश्न क्या है। रुख का पर्यायवाची शब्द है। ठीक है, रुख का पर्यायवाची क्या होगा? ठीक है, विटप, प्रसून, तड़का या हेरंब। तो रुख मतलब होता है दोस्तों पेड़, वृक्ष। ठीक है, तो यहाँ पे सही जवाब क्या होगा आपका? ऑप्शन ए सही होगा, विटप। ठीक है, विटप जो है रुख का पर्यायवाची शब्द है। क्लियर करते हैं, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। कौन सा शब्द ब्रह्मा का पर्यायवाची नहीं है? देखिए आप अपना जवाब जरूर दीजिएगा, ठीक, जिससे आपको आकलन लग सके कितना सही कर पा रहे हैं। चलिए, कौन सा शब्द ब्रह्मा का पर्यायवाची नहीं है? कमलासन, चतुरानंद, चतुर्मुख या चतुर्भुज। ठीक है, तो दोस्तों ऑप्शन डी में आप जो चतुर्भुज देख रहे हैं यह जो है ब्रह्मा के लिए प्रयोग न होकर के बल्कि विष्णु के लिए प्रयोग किया जाने वाला शब्द है, ठीक है। चतुर्भुज चार भुजाएं हो जिसकी, वो विष्णु है, ठीक है। तो ऑप्शन डी यहाँ पे सही होगा। ब्रह्मा का पर्यायवाची नहीं है क्या? चतुर्भुज, क्योंकि चतुर्भुज किसका पर्यायवाची है? विष्णु का। चलिए, कौन सा शब्द भ्रमर का पर्यायवाची नहीं है? भ्रमर मतलब आप समझ ही रहे होंगे, भ्रमर मतलब क्या होता है? भंवरा, ठीक है। कौन सा शब्द भ्रमर का पर्यायवाची नहीं है? ठीक है, तो यहाँ पे सही जवाब क्या होगा? यहाँ पे सही जवाब होगा आपका ऑप्शन सी, सिलीमुख, ठीक है। सिलीमुख किसका पर्यायवाची है पता है आपको? तीर, जिसको आप बाण भी बोलते हैं, ठीक है। तो ये ऑप्शन सी यहाँ पे आपका सही होगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन क्या है? कौन सा शब्द इंद्र का पर्यायवाची नहीं है? इंद्र के पर्यायवाची की बात की जा रही है, यहाँ पे कौन सा शब्द इंद्र का पर्यायवाची नहीं है? देखिए ऑप्शन और फटाफट अपने जवाब कमेंट बॉक्स में भेजिए। जी हाँ, यहाँ देखिए गणाधिप जो है, गणाधिप गणेश से संबंधित है, ठीक है, ये इंद्र का पर्यायवाची नहीं है, ठीक, ऑप्शन डी गणाधिप। बाकी पुरंदर, शक्र और मधवा, ठीक, ये जो है इंद्र के पर्यायवाची हैं, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, देखते हैं हमारा अगला प्रश्न क्या कह रहा है। हिरण्यगर्भ का पर्यायवाची शब्द है। काफी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट प्रश्नों की श्रृंखला आज आपके सामने है, ठीक, ये सभी एग्जाम में पूछे जा चुके हैं पहले RO/ARO के। तो यहाँ पे हिरण्यगर्भ का पर्यायवाची शब्द क्या है? विष्णु, ब्रह्मा, महेश या गणेश। तो हिरण्यगर्भ किसके लिए प्रयोग किया जाता है दोस्तों? हिरण्यगर्भ गर्भ जो है वह आपका ब्रह्मा के लिए प्रयोग किया जाता है, ठीक है। ब्रह्मा ऑप्शन बी में आपको देखने को मिल रहे हैं, तो यहाँ ऑप्शन बी सही होगा, ठीक है। इसको क्लियर करते हैं, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। कौन सा शब्द दास का पर्यायवाची नहीं है? दास, सेवक, अनुचर, ठीक है। यहाँ पे दास का पर्यायवाची कौन सा शब्द नहीं है बताइए भाई। जी ऑप्शन बी में आप एक शब्द पा रहे हैं परिकर, ठीक है। परिकर मतलब होता है परिवार के सदस्य या परिवार के लोग, ठीक है, परिवार के लोग, ठीक। तो यहां पे सही जवाब क्या होगा आपका? ऑप्शन बी परिकर जो है यह दास का पर्यायवाची नहीं है, बाकी सब अनुचर, भृत्य, सेवक ये जो है दास के पर्यायवाची हैं। चलिए इसको क्लियर करते हैं, बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर, देखते हैं हमारा अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है। पर्यायवाची शब्द का अर्थ क्या है? पर्यायवाची शब्द से आप क्या समझते हैं, उसका क्या अर्थ है? विलोम विलोमवाची, प्रतिविलोमवाची या समानाभास या समानार्थी। तो पर्यायवाची का अर्थ क्या होगा? ऑप्शन डी समानार्थी, ठीक है, समानार्थी, समान अर्थ देने वाला। अगला क्वेश्चन है हमारा दोस्तों, यमुना का पर्यायवाची है। कई बार पूछा जा चुका है, लगभग सभी एग्जाम में ये देखने को प्रश्न मिलता है यमुना जी से रिलेटेड, ठीक। यमुना का पर्यायवाची शब्द क्या है? कालिंदिनी, भागीरथी, यामिनी या कालिंदी। तो यमुना का पर्यायवाची शब्द जो है वह है आपका कालिंदी। ऑप्शन डी में देखने को मिल रहा है कालिंदी, यह आपका ऑप्शन डी सही होगा, यह जमुना का पर्यायवाची है, ठीक है, कई बार पूछा जा चुका है ये।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द निशीथ का पर्यायवाची है? ठीक है, निशीथ, निशीथ मतलब रात्रि, ठीक है, निशीथ का पर्यायवाची नहीं है, यहाँ नहीं है पूछ रहे हैं, ठीक, कौन सा पर्यायवाची निशीथ का पर्यायवाची नहीं है, कौन सा शब्द, ठीक। तो यहाँ पे रात्रि मत निशीथ का पर्यायवाची है, रजनी है, ठीक है, तम नहीं है, तम मतलब होता है अंधकार, ठीक है, अंधकार, और अंधकार दिन में भी हो सकता है। पूछिए कैसे, आप बंद कमरे में हो, लाइट न जल रही हो, आपके एक बिजली का कोई साधन न हो, रोशनी का कोई साधन न हो, तो अंधकार तो वहां भी होगा, ठीक। तो यह जो है आपका ऑप्शन सी सही है, ठीक है। तम जो है यह निशीथ का पर्यायवाची नहीं है, बाकी सभी निशीथ के पर्यायवाची हैं। चलिए क्लियर करते हैं, बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रश्न की ओर, देखते हैं अगला प्रश्न क्या कह रहा है। सूर्य के पर्यायवाची की बात की जा रही है अगले प्रश्न में। भास्वर, मार्तंड, प्रकाश, तेज, इसमें से सूर्य का पर्यायवाची है कौन सा? तो सूर्य का पर्यायवाची इसमें से है दोस्तों मार्तंड, ठीक है, मार्तंड ऑप्शन बी में आपको देखने को मिल रहा है मार्तंड, मार्तंड यहाँ सूर्य का पर्यायवाची है। फटाफट प्रश्नों की श्रृंखला यहाँ पे ज्यादा से ज्यादा प्रश्न कम से कम समय में कराए जाने का आपका ये जो सिलसिला चल रहा है, बहुत जल्द ही आपका एग्जाम होने वाला है। फटाफट इसको ध्यान में दें और इसको गंभीरता से ध्यान में रखें, क्योंकि ये सारे क्वेश्चन जो पुटअप किए जाते हैं एग्जाम में वो आपको देखने को यहाँ मिल रहे हैं, ठीक। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द अरविंद का पर्यायवाची नहीं है? अरविंद मतलब क्या होता है? अरविंद मतलब होता है कमल, ठीक है, कमल, ठीक। तो यहाँ पे अरविंद का पर्यायवाची नहीं है क्या? मिलिंद नहीं है, ठीक है, अरविंद का पर्यायवाची मिलिंद नहीं है, बाकी पंकज, जलज, अंबुज ये जो है कमल के पर्यायवाची हैं, तो ऑप्शन ए यहाँ पे आपका सही होगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रश्न की ओर। हमारा नेक्स्ट प्रश्न क्या है देखते हैं। बिजली शब्द का पर्यायवाची नहीं है, बिजली शब्द, ठीक है, बिजली शब्द का पर्यायवाची नहीं है क्या, ठीक, यहाँ पे बिजली शब्द का पर्यायवाची नहीं है क्या? यहाँ पे सही जवाब क्या होगा आपका? यहाँ पे सही जवाब होगा आपका वितुंडा, ठीक है, बिजली शब्द का पर्यायवाची नहीं है वितुंडा, बाकी दामिनी, चंचला, तड़ित, ठीक, ये सब जो है बिजली के पर्यायवाची हैं। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, देखते हैं अगला प्रश्न क्या कह रहा है। प्राची का पर्यायवाची शब्द है, प्राची, प्राची दिशा की बात कर रहे हैं, प्राची मतलब क्या है? पूर्व, ठीक है, पूर्व, ठीक। तो यहाँ पे पूर्व आपको देखने को मिल रहा है, प्राचीन, प्रकृत, पूर्व या प्रज्ञा। तो ऑप्शन सी में आपको पूर्व देखने को मिल रहा है, तो ये पूर्व जो है वह प्राची शब्द का पर्यायवाची शब्द है, ठीक है। क्लियर करते हैं, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला प्रश्न क्या है देखते हैं। तरंग शब्द का पर्यायवाची है, तरंग, तरंग शब्द के पर्यायवाची की बात कर रहे हैं, पुष्कर, कूल, जलद या ऊर्मी। तो यहाँ पे तरंग शब्द का जो पर्यायवाची होगा दोस्तों वह ऊर्मी होगा, ऑप्शन डी ऊर्मी, ठीक है। चलिए क्लियर करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर ध्यान देते हैं। हमारा अगला प्रश्न कह रहा है जंगल शब्द का पर्यायवाची।
जंगल शब्द के पर्यायवाची की बात कर रहे हैं, प्रमोद, विश्रांति, कांतार या दिव। ठीक, तो इसमें से क्या सही जवाब होगा? आप अपने जवाब फटाफट कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर हम तक भेजें। यहाँ पे देखिए जो सही जवाब होता है वह आपका है कांतार। ठीक है, और कांतार आपको देखने को मिल रहा है ऑप्शन सी में। ठीक, यहाँ पे ऑप्शन सी आपका सही होगा। फटाफट अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। क्रोध शब्द का पर्यायवाची है क्रोध यानी गुस्सा। ठीक, क्रोध शब्द का पर्यायवाची क्या होगा? क्रोध, रोष, अमर्थ। ठीक, तो यहाँ अमर्ष आपको देखने को ऑप्शन बी में मिल रहा है। ठीक, तो यहाँ पे ऑप्शन बी सही होगा, अमर्ष। इसके जगह रोष लिख दे या गुस्सा लिख दे, ठीक, तो यह भी सही होगा। ठीक है, चलिए क्लियर करते हैं, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है जीभ का पर्याय है। जीभ का पर्याय क्या होगा भाई? वचन, रसना, ध्वनि या जीव। ठीक, तो यहाँ पे सही जवाब क्या होगा? ऑप्शन बी रसना। ठीक है, क्या होगा? रसना। जीभ का पर्यायवाची क्या होगा? रसना होगा। रसना मतलब जीभ, जिह्वा। ठीक, चलिए अगला प्रश्न है हमारा, कौन सा शब्द अहि का पर्यायवाची नहीं है? ठीक, अहि मतलब सर्प। ठीक है, अहि का पर्यायवाची नहीं है कौन सा शब्द? उरग, सरीसृप, पौनास या सिंदूर। तो यहाँ ऑप्शन बी में आपको सरीसृप दिख रहा है, सरीसृप। इसका मतलब होता है कि जमीन पर रेंगने वाले जीव। ठीक है, इंसेक्ट्स आप कह सकते हैं इनको। ठीक है, तो यहाँ पे सरीसृप नहीं होगा अहि का पर्यायवाची, बाकी सब अहि के पर्यायवाची हैं। अगला प्रश्न ध्यान देंगे क्या है, नैसर्गिक का पर्यायवाची है। नैसर्गिक का पर्यायवाची क्या होगा? सत्कृत, चमत्कृत, प्राकृतिक या चतुर्दिक। तो यहाँ पे सही जवाब क्या होगा आप बताएं, यहाँ पे सही जवाब क्या होगा? देखिए यहाँ जो सही जवाब होगा आपका ऑप्शन सी प्राकृतिक होगा। ठीक है, नैसर्गिक का जो पर्यायवाची होगा वह क्या होगा? प्राकृतिक। ठीक, चलिए क्लियर करते हैं, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, देखते हैं अगला प्रश्न क्या कह रहा है। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द हाथ का पर्यायवाची नहीं है? हाथ, हाथ का पर्यायवाची कौन सा शब्द नहीं है? कटि, हस्त, पाण या कर। तो यहाँ पे सही जवाब होगा आपका कटि। ठीक है, कटि जो है वह हाथ का पर्यायवाची शब्द नहीं है, बाकी हस्त, पाणी और कर आपके हाथ के पर्यायवाची शब्द हैं। ठीक है, हाथ के पर्यायवाची शब्द हैं। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, देखते हैं अगला प्रश्न क्या कह रहा है। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द सूर्य का पर्यायवाची नहीं है? सूर्य का पर्यायवाची नहीं है। ठीक है, प्रभाकर सूर्य का पर्यायवाची है, विभाकर दिनकर दिनेश, तो दिनकर दिनेश भी सूर्य के पर्यायवाची हैं, विभाकर सूर्य का पर्यायवाची नहीं है। यह सूर्य, चंद्रमा, प्रकाश आदि देवताओं के निर्माणकर्ता के रूप में जाने जाते हैं। ठीक है, ऑप्शन बी विभाकर यह जो है आपका सूर्य का पर्यायवाची नहीं है, बल्कि यह सूर्य, चंद्रमा, प्रकाश, तेज आदि देवता के निर्माणकर्ता के रूप में जाने जाते हैं। चलिए अगला प्रश्न क्या है, चांदनी का पर्यायवाची शब्द नहीं है। चांदनी, ठीक है, चांदनी का पर्यायवाची शब्द नहीं है क्या? चंद्रातप, कौमुदी, ज्योत्सना, मयंक। ठीक है, तो यहाँ पे सही जवाब क्या होगा? देखिए चंद्रातप भी चांदनी का पर्यायवाची है, कौमुदी भी है, ज्योत्सना भी है। ठीक, मयंक चांदनी का पर्यायवाची नहीं है, बल्कि मयंक मतलब होता है चंद्रमा। ठीक है, चंद्रमा, मयंक मतलब क्या होगा? चंद्रमा। चलिए अगला प्रश्न ध्यान देंगे क्या है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द सरस्वती का पर्यायवाची नहीं है? वीणा पाणि, महाश्वेता, पद्मा या भारती। ठीक, तो सही जवाब यहाँ पे क्या होगा? सरस्वती के पर्यायवाची की बात कर रहे हैं कि कौन सा इसमें से कौन सा शब्द जो है वो सरस्वती का पर्यायवाची नहीं है। तो शब्द है एक आपका ऑप्शन सी में पद्मा। ठीक, और पद्मा का अर्थ होता है दोस्तों लक्ष्मी। ठीक है, क्या होता है? पद्मा का अर्थ होता है लक्ष्मी। ठीक, तो यहाँ पे सही जवाब होगा आपका ऑप्शन सी पद्मा सरस्वती के पर्यायवाची न होकर के लक्ष्मी जी की पर्यायवाची है। चलिए अगला ध्यान देंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, जनार्दन किसका पर्यायवाची है? जनार्दन, ठीक, जनार्दन किसका पर्यायवाची है? ठीक, अभी आपने पिछले क्वेश्चन में एक शब्द पढ़ा था चतुर्भुज। चतुर्भुज, जनार्दन जिसका पर्यायवाची है उसके पर्यायवाची चतुर्भुज भी हैं। अब आप इसका सही जवाब बताइए, क्या सही जवाब होगा? ठीक, यहाँ पे इसका सही जवाब होगा सी ऑप्शन विष्णु। ठीक है, ऑप्शन सी विष्णु जो है वो जनार्दन के पर्यायवाची हैं। चलिए अगला क्वेश्चन ध्यान देंगे, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, आइए देखते हैं। निम्नलिखित में कौन सा शब्द समुद्र का पर्यायवाची नहीं है? पयोधि, जलद, जलधि, वारिधि। समुद्र के पर्यायवाची की बात कर रहे हैं, कौन सा शब्द समुद्र का पर्यायवाची नहीं है? ठीक, यहाँ पे सही जवाब क्या होगा? फटाफट अपने जवाब कमेंट बॉक्स में लिखकर हम तक भेजें। यहाँ पे देखिए जो आपका सही जवाब होगा दोस्तों वह है ऑप्शन बी जलद। जलद मतलब होता है जल देने वाला यानी बादल, मेघ, वारिद। ठीक है, जलद का अर्थ क्या होगा? बादल, बादल, इसको मेघ भी बोलते हैं, वारिद भी बोलते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे सही जवाब ऑप्शन बी जलद होगा। इसको क्लियर करते हैं, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, देखते हैं हमारा अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है। निम्नलिखित में शिव का पर्यायवाची शब्द है, शिव के पर्यायवाची शब्द की बात कर रहे हैं, शिवालय, रुद्र, रुद्राक्ष, हरि। तो यहाँ शिव का पर्यायवाची क्या होगा? फटाफट अपने कमेंट बॉक्स में आंसर लिख के भेजें। यहाँ पे देखिए जो दोस्तों सही जवाब होगा वह होगा आपका ऑप्शन बी रुद्र। शिव का पर्यायवाची, शिव का पर्यायवाची क्या है? रुद्र है। ठीक है, रुद्र। चलिए इसको क्लियर करते हैं, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, देखते हैं हमारा अगला क्वेश्चन क्या है। ये अगला और अंतिम प्रश्न है हमारा, इनमें एक लहर का पर्यायवाची शब्द नहीं है, इनमें से कौन सा है जो लहर का पर्यायवाची शब्द नहीं है? ठीक, वीच, दुकूल, तरंग, हिलोर। यहाँ क्या सही होगा आप अपने जवाब कमेंट बॉक्स में लिख कर दें। यहाँ पे देखिए सही जवाब होगा आपका दुकूल। ठीक है, दुकूल का मतलब दोस्तों लहर नहीं होगा, तरंग या लहर नहीं होगा, बल्कि इसका मतलब होगा कपड़ा। ठीक, रेशमी कपड़ों के लिए बात कर सकते हैं आप, दुकूल का मतलब होगा कपड़ा। ठीक, तो यहाँ पे इस तरह से आपको 30 क्वेश्चन इंपॉर्टेंट जो कि आपके पिछले RO/ARO और कई सारे एग्जाम में पूछे जा चुके हैं, यहाँ स्क्रीन के माध्यम से एक नज़र में आपको देखने को मिला। और आप सभी छात्रों से यही कहना चाहूँगा कि एक दो दिन के अंदर जो भी वीडियो आपको एग्जाम से पहले मिल रहे हैं उसको ज़रूर वॉच करें, उसको एक बार सरसरी निगाह से ज़रूर देखें, क्योंकि कई कई बार हमको रिपीटेड क्वेश्चन देखने को मिलते हैं और यहाँ पे वही क्वेश्चन आपसे अपडेट कराए जा रहे हैं जो क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। ठीक, तो यहाँ पे प्रश्नों की श्रृंखला लगातार आपके लिए जारी रहेगी इस चैनल के माध्यम से, मेरे माध्यम से। चैनल पे कंटिन्यू बने रहें, अपना फीडबैक देते रहें, अपना कमेंट, अपना लाइक, जो भी आपकी क्वेरी हो, अपने क्वेरी, अपने सुझाव हम तक देते रहें और इसी तरह से वीडियो का लाभ उठाते रहें। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो में बने रहने के लिए आप सभी छात्रों का बहुत बहुत धन्यवाद।